घटना क्रमुरसार दिनांग 17 जुन 2021 को गाउन नगला पवल में एक यूवक मक्का के खेच से बाहर हाथ में अवेद असलाह लिये निकलते वे सोचल मीडिया पर वीडियो वाइरल हुआ था जसके संबंद में वरिष्ट पुलिस अथिक्षक द्वारा टीम गठित कर एवं वाइरल वीडियो में अवेद असलाह लिये हुए यूवक को चिन्हित कर ततकाल गिरफतार करने के निर्देश दियेंगे इसी क्रम में थाना कोतवाली देहाद पुलिस द्वारा टकाल कारेवाही करते वे उक्त यूवक को चिन्हित करते वे मुखमीर की सूचना पर दिनांग 18 जुन 2021 को समय करीब एक बच कर 18 मिनट पर वीडियो वाइरल में प्रयुक अवेद असलाह सहीद जिर्समी नहर पूल के पास से सपलता पूर्वक गिरफतार किया गया है पूस्ताज पर गिरफतार यूवक ने पताया कि मक्का की फसल में जंगली सूरों द्वारा नुकसान किया जा रहा था इसी कारण उसके द्वारा जंगली सूर को मारने वा भगाने के उदेश से यह गलत तरीका अपनाया गया इस संबंद में धाना कोदवाली देहाद बर मुअसा 220-2021 धारा 325 आर्म्स एक्ट पंचिकरत कर गिरफतार अभियूक्त के वरुद आवश्यक कारेवाही की जा रही है